जय सियाराम, मैं संदीप मिश्र शास्त्री आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल Bhagwat Ganga पर। आज जो सरयूपारिण ब्राह्मण वंशावली की जो वीडियो है इसमें हम बात करेंगे वत्स गोत्र के बारे में। मित्रों, वत्स गोत्र यदि आप अपने नाम के आगे लिखते हैं, अपने गोत्र के आगे लिखते हैं तो आपका वेद होगा सामवेद, उपवेद होगा आपका गंधर्व और शिखा होगी आपकी बाम, शाखा कौथुमी होगी, पैर भी पाद जो होता है वो भी बायां होगा, देवता आपके शिव ही होंगे, सूत्र गोभिल होगा। और प्रवर कोई पूछता है तो आप प्रवर को बताएंगे पंचप्रवर हैं, आप पांच प्रवर होते हैं। अगर प्रवर का ऋषियों के नाम पूछता है तो आप बता सकते हैं कि भार्गव, च्यवन, आपनवान, और्व और जामदग्नि, ये आपके पांचों ऋषि हैं प्रवरकार। इस गोत्र में, वत्स गोत्र में पांडे, दुबे, मिश्र, तिवारी, ओझा, उपाध्याय इतने लोग प्राप्त होते हैं। इसको लेकर के बहुत सारे लोग भ्रांतियुक्त हो जाते हैं कि कहीं पर गोत्र दूसरा होता है और उनके उपनाम अलग अलग होते हैं, तो इसमें भ्रांति मत लाइए। जो है इसके ऊपर भी मैं एक वीडियो बना दूंगा, जल्दी ही आप सभी के सामने आ जाएगी। यदि आप चैनल सब्सक्राइब किए रहेंगे तो आपके पास भी नोटिफिकेशन आ जाएगी। चलिए अब बात कर लेते हैं वत्स गोत्र में जो पांडे प्राप्त होते हैं। अब जिनकी पंक्ति है पांडे लोगों में वत्स गोत्र के, उनको सुन लीजिए। बेलवा, नेंदुला, सोनफेरवा, बनहा, परसिया और बिलौजा, इतने लोगों की पंक्ति है। अब जिनकी पंक्ति नहीं है उनको भी सुन लीजिए। इंदरपुर, जगदीशपुर, इमलडीहा, तुलापुर, बनहई, बिष्टवल, नाथपुर, बांसपार, तुरकौलिया, नागचौरी, समकेरवा, बिश्नैया, मछरिया, मड़रिया और चिन्हरी, इतने जो है पांडे प्राप्त होते हैं वत्स गोत्र में। अब दुबे लोगों को भी सुन लीजिए। भरौली, बकुलार, बिमछी, समदार या समदरिया जिनको कहते हैं, ये चार प्रकार के दुबे भी प्राप्त होते हैं। इनकी पंक्ति नहीं है होती है दुबे लोगों की। अब मिश्र वंश वत्स गोत्र में जो प्राप्त है वो भी सुन लीजिए। पयासी, रतनमाला, नगरहा, गाना, बनकटा, मड़कढ़ा, बेलौरा, करिहैया और दोगारी, इतने मिश्र प्राप्त होते हैं। मिश्र का मतलब गाना इसमें जो है ना मिश्र, वो काफ़ी प्रसिद्ध है हमारे यहाँ। और पयासी भी बहुत सारे अधिकतर लोग पयासी मिलते हैं और गाना के लोग भी बहुत सारे मिलते हैं। गाना तो एक गांव है, बहुत काफ़ी ब्राह्मणों का बृहद गांव है गाना। तो इन सब ये मिश्र वंश के गांव हैं। अब पयासी के वंशज जो आगे चल करके निम्न स्थानों में गए उनको भी सुन लीजिए। भरौलिया, गोपालपुर, बीजापुर, जिगना, बैरिया, भिटहा, छपिया, बिजरा, कतरारी, बैरिया, परसिया, मुड़िसा, रानीपुर। और करिहैया के वंशज जो निम्न स्थानों में गए वो है करिहाव, दियाबाती और मेहदावल।
दियावाती प्रयागराज के पास स्थान है। मेहदावल जो है वो गोरखपुर के पास एक स्थान है जो है। अब मणिकढ़ा के जो वंशज हुए वो निम्न स्थानों में गए, खुदिया, बघौरा, चिमखा और बैनुआ, इतने स्थानों में गए मणिकढ़ा के वंशज। और गाना के वंशज आगे चल करके गाना वाले भी बहुत जगहों पर गए, त्योंठा, बरवरिया, बैरिया, चकदहा। अब बेलौरा के वंशज जो आगे चल करके निम्न स्थानों पर गए, पानन, चिमखा, पघौरा, मझौलिया, सुल्तानपुर और पकरिया, इन स्थानों पर गए। और बनकटा तथा नगरहा के वंशज आगे चल करके कुछ ग्राम में गए, अघैला, सखुई, तिलकपुर, सलेमपुर, रेवली, चैनपुर, इन स्थानों पर गए। अच्छा, बैरिया में एक गांव जो बैरिया मैंने बताया आपको, उसमें पयासी और गाना दोनों के वंशज गए थे, तो उसमें थोड़ा सा कहने में जो है वो हो जाता है। वत्स गोत्र में और भी मिश्र प्राप्त होते हैं, अमिहा, उमरी, नवापार, परसैनी, प्रमाणिका, प्योली, बनपरवा, पिपरा, मलपुरा, मझियारी, ये मिश्र लोग जो पाए जाते हैं, इनकी पंक्ति नहीं होती है। और तिवारी वंश जो और पाए जाते हैं उनके बारे में भी सुन लीजिए। कूड़ा, गाजर, धुरियापार, धर्मपुर और बिरई, इतने तिवारी वंश इसमें प्राप्त होते हैं। मित्रों, वत्स गोत्र के बारे में कुछ भ्रांतियां भी हैं। भ्रांतियां ये हैं कि मलपुरा मिश्र को कुछ लोगों ने, कुछ लेखकों ने पुराने समय में पंक्ति में लिखा है, किंतु मलपुरा जो स्थान है वहाँ के जो मिश्र लोग हैं वो अपने आप को पंक्ति पावन नहीं मानते हैं, यानी पंक्ति में नहीं मानते हैं। और कुछ जगहों पर जो महावन मिश्र होते हैं, जो हम लोग हैं, महावन खोर एक गांव है वहाँ के, तो महावन मिश्र जो होते हैं उनको भी वत्स गोत्र में लिखा है, लेकिन ऐसा है नहीं। महावन जो मिश्र हैं वो गौतम गोत्र के ही होते हैं, इसलिए उनका वत्स गोत्र नहीं होता है। और खैरी के ओझा हैं जो वत्स गोत्र में भी प्राप्त हैं, किंतु खैरी उनका मूल गोत्र नहीं है, उनका जो गोत्र है वो उपमन्यु है खैरी वालों का। तो ये भ्रांतियां हैं। अब जान लीजिए, उपाध्याय भी जो है इस वंश में प्राप्त होते हैं, इस गोत्र में प्राप्त होते हैं। देवरैया के उपाध्याय जो है प्राप्त होते हैं, एक ही उपाध्याय हैं। तो ये रही मित्रों वत्स गोत्र की वीडियो। आशा करूंगा कि आपको वीडियो पसंद आई हो। कोई भी आपको त्रुटि नज़र आवे या ना समझ में आ रही हो तो आप कमेंट करके उसको लिख सकते हैं। तो मिलूंगा फिर किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय सियाराम।